हेलो एब्रीबन गुड मॉर्निंग अल आफ यू आज की अमारी क्लास में हम प्राइमरी मेमोरी के अंदर हमने रेम की बात लास्ट क्लास में की ती अब हम रोम के बारे में आज की क्लास में स्टडी करेंगे देखिए रोम का जो फुल नेम होता है वे है रीड ओनली मेमोरी ये कोशन भी हमारा आता है रोम का फुल नेम रीड ओनली मेमोरी होता है ये एक विशेश प्रकार की रेम होती है जो नौन बॉलेटाइल होती है इसका हर्थ है कि इसमें जो डाटा होता है वे इस थाई रूप से संग्रहित होता है रोम के अंदर जो हमारा डाटा है वे एस थाई रूप से संग्रहित होता है इस डाटा को प्रोग्रामर द्वारा ना तो पढ़ा जा सकता है और ना ही परिवर्थित किया जा सकता है इसी बज़े से इसे read-only memory कहा जाता है चुकि जो ROM है वह है non-volatile memory होती है अते इसमें संक्रही data विद्धुत प्रभा के बंद होने पर भी नस्ट नहीं होता है यदि आपके computer में एक बार इसे store कर दिया जाता है इस memory के अंदर, ROM के अंदर तो उसमें रखा हुआ data कभी भी नस्ट नहीं होगा विद्धुत प्रभा चाहे उसके अंदर चालू हो या चाहे बंद हो ROM में डाले जाने वाले निर्देश इसकी रचना के वक्त ही डाल दिये जाते हैं इसमें सामने दे PC का boot program होता है वह संग्रहित किया जाता है boot program के बारे में हम पहले ही पढ़ चुके हैं कि boot program वह पहला program होता है जो किसी भी computer को चालू करते ही सर्वप्रथम प्रारंब होता है computer हो की अत्रिक्त ROM का उप्योग, calculator तथा laser printers में भी बहुत अधिक मात्रा में किया जाने लगा है laser printers में fonts को सामाने तर ROM में ही रखा जाता है इसके बाद में हमारा है secondary memory first हमने primary memory पढ़ी जिसके अंदर हमने RAM और ROM के बारे में बात की थी, अब हम बात करते है secondary memory की देखे, प्रात्मिक memory जो होती है वह आबशक तो है परन्तु फिर भी सीमित मात्रा तथा नाशवान होना इसकी सबसे बड़ी कमिया है जो हमने अभी तक primary memory पढ़ी थी वह एक तो उसकी मात्रा सीमित होती है और वह बॉलेटाइल होती है यसलिए ये दोनों इसकी सबसे बड़ी कमिया होती है और इसी के परिणाम सरूप secondary memory का जनम हुआ इसे auxiliary memory के नाम से भी auxiliary storage के नाम से भी जाना जाता है ये भी आप most कर लीजिए note कर लीजिए से कि secondary memory को auxiliary storage भी कहा जाता है secondary memory पूर्णतिया non-volatile होती है अर्थात इसमें रखा गया जो data होता है वे विद्धुत प्रभा की अनुपस्तिती में भी सुरक्षित रहता है एक बार यदि हम इसके अंदर data को संग्रहित करके रख देते हैं तो उसके बाद में विद्धुत प्रभा हो या ना हो इसमें रखा हुआ data सालों साल सुरक्षित रहता है यह है प्राइमरी मेंमोरी की अपेक्षा सस्ती भी होती है और इसकी गती जो होती है वे है भी प्राइमरी मेंमोरी की अपेक्षा काफी कम होती है इसलिए दितियक मेंमोरी का उपयोग बड़ी मात्रा में data को स्थाई रूप से आगे हम बात करेंगे input output उपकरण के बारे में तो देखें ये बात तो हम पहले ही जान चुके हैं कि input क्या होता है और output क्या होता है तो इसलिए मुझे ज़्यादा बताने की आवशक्ता नहीं है समय फिर भी देखें input हम उसे कहते हैं जब हम किसी data को किसी निर्देश को computer के अंदर डालते हैं उसे हम input की प्रक्रिया कहते हैं और जब data computer में input करने के बाद में computer उसके उपर processing करके जो हमें परिणाम प्रदान करता है उन्हें हम output कहते हैं और जिन devices की माध्यम से computer में data input किया जाता है उन्हें हम input devices कहते हैं और जिन उपकरणों के माद्यम से data हमें computer हमें परिणाम के रूप में data प्रदान करता है उन्हें हम output उपकरण के नाम से जानते हैं और यह हम पहले भी पढ़ चुके हैं कि किसी भी गर्णा से पूर्व data तथा निर्देशों को डालना computer में आवश्यक होता है क्योंकि हम जानते हैं कि जो computer का IQ होता है computer को जो दिमाग होता है वह बिलकुश शूने होता है उसके अंदर जब तक computer कोई भी process नहीं करेगा तब तक कि हम उसे data या instruction नहीं देंगे और इन गर्णाओं के परिणाम को भी user को वह प्रदर्शित करता है इस प्रकार से computer system तभी उपयोगी सिद्ध होता है जबकि वह user से समबाद करता है और user से समबाद करने का मतलब है कि वह data input भी करता है और data output भी करता है इसके लिए input तथा output उ उपयोग किया जाता है तो देखिए input उपकरन वे उपकरन होते हैं जिनका उपयोग computer में data निर्देश डालने में किया जाता है दूसरे शब्दों में यह ऐसे उपकरन होते हैं जो user से data ग्रहन करते हैं तथा उसे computer के समझने योग्य सवरूप में परिवर्दित कर देते है और कुछ जो मुख्य input उपकरन हैं वे हैं keyboard, mouse, scanner आदी ये बात हम सभी जानते हैं कि हम computer में कोई भी data या निर्देश डालने तो वो हम कौन कौन से उपकरनों से डाल सकते हैं तो देखिए मुख्य रूप से तो हम keyboard से, mouse से, scanner से, microphone आदी के माद्यम से हमारा data computer में input कर सकते है इसलिए हम इन सभी को input उपकरन के माद्यम नाम से जानते हैं next हमारा output उपकरन तो देखिए output उपकरन वे उपकरन होते हैं जिनका उपयोग computer जनित परिणाम user को दिखाने में किया जाता है दूसरे शब्दों में output उपकरन वे उपकरन होते हैं जो computer से data ग्रहन करके तथा उसे user के समझने योगे सुरूप में परिवर्थित करके प्रदर्शित कर देते हैं समझ गए हैंगे आप output उपकरन की जो हम data computer में input करते हैं उस पर processing करने के बाद में computer उनसे जनित जो परिणाम हमें प्रदान करता है जिन उपकरनों के मात्यम से उन उपकरनों को हम output devices के नाम से जानते हैं कुछ मुख्य output उपकरन है monitor, printer, plotter, speaker आदी तो input output उपकरन के अंदर हम सबसे पहले बात करते हैं keyboard के बारे में तो देखिए आप सभी जानते हैं कि keyboard हमारा input उपकरन होता है और यह सरवादिक उप्योग में लाया जाने वाला input उपकरन है इसमें पाई जाने वाली जो keys होती है जो कुंजियां होती है उनकी व्यवस्था एक type writer की keys की भाती होती है परन्तु इसमें type writer के अलावा अन्य भी कई अत्रिक्त keys होती हैं इस पर हम अलग-अलग keys को दवा कर कोई भी निर्देशय data type करते हैं सरवादिक जो उपयोग में लाया जाने वाला keyboard है वे है query keyword होता है q-w-e-r-ty ये भी आपका एक question बनता है कि सरवादिक उपयोग में लाया जाने वाला keyboard कौन सा है और उस keyboard के अंदर कितनी keys कितनी कुंजियां होती हैं तो सरवादिक उपयोग में लाया जाने वाला keyboard query keyboard होता है और इसके अंदर 101 कुंजियां होती है इसका परिचे IBM के द्वारा किया गया था और इस keyboard का नाम query इसलिए रखा गया क्यूंकि इसमें जो सबसे पहली पंक्ती के प्रतम 6 वर्ण होते हैं Q, W, E, R, T तथा बाई इन 6 वर्ण के नाम पर इसका नाम query keyboard रखा गया है वैसे आज कल 110 कुंजियों तक वाले भी keyboard आने लगे हैं लेकिन जो सरवाधिक प्रयोग में लिये जाते हैं वो 101 तथा 104 कीज वाले keyboard ही होते हैं देखिए जो कोई भी keyboard होता है उस keyboard में अंग्रेजी वर्ण माला के सभी अक्षर होते हैं A to Z अंक होते हैं 0 से लेकर 9 तक कुछ विशेश शिन होते हैं विराम चिन्न होते हैं Shift, Control तथा Alt की होती है Enter या Return कीज होती है Cursor, Function कीज होती है तथा कुछ अन्य कीज भी होती है देखिए Function कीज होती हैं वो computer के अंदर हमारे keyboard के अंदर उनकी संख्या 12 होती है Function कीज की संख्या 12 होती है F1 से लेकर F12 तक Next है हमारा Mouse देखिए Mouse भी एक Input उपकरण ही होता है क्योंकि हम Mouse के मातम से भी हमारे data या instructions को computer के अंदर input कर सकते हैं और चूहे जैसा आकार होने के कारण इस Pointing उपकरण को Mouse के नाम से जाना जाता है इस Input उपकरण की मदद से अब computer में निर्देश देना बहुत आसान हो गया है इसका मुख्य उपयोग चित्र तथा अन्ने ग्राफिक्स बनाने में किया जाता है Mouse को एक समतर सते पर जिसे Mouse Pad के नाम से जाना जाता है उस पर हतेली के बीच में दवा कर चलाया जाता है इसमें दो या तीन बटन होते हैं जिनकी सहायता से computer में निर्देश दिये जाते है Mouse के साथ screen पर एक arrow जुड़ा होता है जिसे हम pointer कहते हैं देखिए आप कभी भी जब mouse को अपने हाथ में लेकर उसे move कराएंगे तो आप देखेंगे आपकी screen पर आपके monitor पर एक तीर दिखाई देता है उसी तीर को हम pointer के नाम से जानते हैं pointer का जो सरूप है वे monitor पर हिलता हुआ नजर आता है और इस प्रकार से हम इस pointer को पूरी screen पर घुमा सकते हैं अधिकानशते जो mouse होते हैं वो यांत्रिक तक्नीक से कारे करते हैं इनके निचली सते पर रबड की एक बॉल लगी हुई होती है जो चारों दिशाओं में घुम सकती है mouse में लगे हुए sensor इसके घुमाब की दिशा को पहचान कर screen पर pointer को भी उसी दिशा में घुमा देता है लेकिन आजकल यांत्रिक mouse के स्थान पर optical mouse का अधिक प्रयोग होने लगा है इसमें जो ये optical mouse होता है इसमें कोई भी यांत्रिक भाग नहीं होते हैं जो गतिशील होते हैं इनके इस्थान पर एक photo detector लगा होता है जो mouse की लंबबद तथा समाना अंतर दिशा में घुमाब को पहचानते हैं तथा इसकी सूचना computer को बेजते रहते हैं next है हमारा printer printer जो है वह एक output उपकरण है जिससे सामान्य तया कागस पर print निकाला जा सकता है अब आप देखिए printer का जो परिणाम होता है computer processing करने के बाद में जो हमें परिणाम प्रदान करता है वह दो प्रेकार से हमें परिणाम प्रदान करता है एक तो होता है hard copy और एक होता है soft copy तो जो printer का जो परिणाम होता है उसे हम hard copy के नाम से जानते हैं जब कंप्यूटर से हम प्रिंट नहीं करवाते हैं और मॉनिटर पर जो हमें स्क्रीन पर परिणाम प्राप्त होता है उसे हम सॉफ्ट कोपी के नाम से जानते हैं और जब printer के द्वारा कागस पर print होकर के हमें परिणाम प्राप्त होता है उससे हम hard copy के नाम से जानते हैं आज के बरतमान समय में कई प्रकार के printer उपलब्द हैं इन printer को हम तीन प्रकार से प्रभाजित कर सकते हैं फर्स्ट डॉट मेट्रिक्स प्रिंटर, सेकेंड इंक जेट प्रिंटर एंड थार्ड लेजर प्रिंटर डॉट मेट्रिक्स प्रिंटर, इंक जेट प्रिंटर एंड लेजर प्रिंटर तो फर्स्ट है हमारा डॉट मेट्रिक्स प्रिंटर Dot Matrix Printer एक Serial Printer होता है इसमें एक Print Head होता है जो एक बार में केवल एक ही अक्षर प्रिंट करता है Print Head में पिनों की विवस्ता होती है Print Head तथा कागस के मदे एक विबन लगा होता है जिस पर कारवन के रूप में स्याही रगी होती है जब किसी अक्षर को Print करने के लिए निर्देश दिया जाता है तो उस पर अक्षर की आकरती के अनुसार पिन निकल कर रिवन पर चोट करती है फलसरूप वह अक्षर कागस पर छप जाता है तो इस तारी प्रोसेसिंग के बाद में हमारा प्रिंटर हमें कागस पर प्रिंट करके प्रदान करता है इस प्रकार के प्रिंटर से जो निकला हुआ अक्षर होता है वह बिंदूओं से मिलकर बना होता है अते यह बहुत अधिक साफ नहीं होता है यह printer 200 से 500 अक्षर प्रती सेकंड छापने में सक्षम होते हैं इस प्रकार से हम देखते हैं कि जो इसकी printing गती होती है वे काफी तेज होती है और इसकी कीमत भी काफी कम होती है Next है हमारा InkZet printer InkZet printer भी Serial printer की शेणी में ही आता है और इनके printer head द्वारा printing के आगज़ पर श्याही की बहुत बारिक बुंदों को छिड़क दिया जाता है InkZet printer रंगीन छपाई करने में भी सक्षम होते है यह इसके खास बात होती है InkZet printer की कि यह है रंगीन छपाई भी करता है जबकि जो dot matrix printer होता है वह only black and white printing ही करता है लेकिन InkZet printer में रंगीन छपाई भी की जा सकती है इसके लिए इन में रंगीन तता काली शाही से वरी क्रेटर्जिस होती है इन क्रेटर्जिस में छोटे छोटे छित्र होते हैं जिनने nozzles कहा जाता है उन से छपाई करते समय स्याही निकलती रहती है और InkZet printer की गुणवत्ता भी काफी अच्छी होती है परंतु इसकी जो speed होती है वह कम होती है dot matrix की अपिक्षा यह printer काफी सस्ते होते हैं परंतु उनकी स्याही जो इनके अंदर जो स्याही उसकी जाती है इनकी उसकी जाती है वह बहुत महेंगी होती है next है हमारा laser printer laser printer आजकल जो वर्तमान समय में जो printers काम में लिये जाते हैं उन सभी में सबसे ज़्यादा प्रयोग किया जाने वाला printer laser printer होता है और laser printer की द्वारा एक बार में एक paste printer होता है एक साथ में एक page उसके अंदर printer होता है ऐसा नहीं कि एक एक withdraw एक बार में प्रिंट होगा जैसे कि पहले printer से होता था इसमें एक साथ में एक बार में एक पूरा का पूरा paste print हो जाता है और बहुत कम समय में इसमें printing होती है इन प्रिंटरों में एक लेजर किरण का प्रयोग किया जाता है और उस लेजर किरण का उप्योग करके print किये जाने वाले paste की प्रतिकृती एक चार्ज यूख्ट ड्रम पर बनाई जाती है इसकी जो प्रोसेसिंग होती है उसकी बारे में हम बात कर रहे हैं कि एक चाल्ज यूGS द्रम पर जो हम पेज प्रिंट करने के लिए उसमें डालते हैं उसकी प्रतिक्रती बनाई जाती है और इस द्रम पर बनी हुई प्रतिक्रती टोनर को आकर्शित करती है यहाँ पर टोनर का मतलब शाही का पाउडर होता है उसको वह आकर्षित करती है टोनर के इन कणों को कागस पर बाद में स्थानांत्रित कर दिया जाता है इस प्रकार से कागस के उपर प्रिंटिंग हो जाती है ये जो laser printer होते हैं वो काफी महंगे होते हैं इनका उपयोग अधिकतर desktop publishing में किया जाता है इनकी जो printing करने की गती होती है वे काफी तेज होती है और छपाई की गुणगत्ता सबसे बहतर होती है इसी वजह से वर्तमान समय में अधिकतर अधिकांशते laser printers का ही प्रयोग किया जाता है ये काफी महंगे होते हैं लेकिन इनकी जो गती होती है वे काफी तेज होती है printing करने की और इसकी जो गुणवत्ता होती है वे भी बहुत बहतर होती है इसलिए अधिकांशते इनी printers का प्रयोग वर्तमान समय में किया जाता है और इस laser printer जो है इसकी सबसे खास बात ये होती है कि इसमें printing के वक्त कोई भी आवाज नहीं आती है जबकि यदि इसकी अपिक्षा हम देखें कि पहले जो printers थे जिनके बारे में हमने बात की थी dot matrix printer and ink z printer उन printers थे जब कागस पर print किया जाता था तो उसके अंदर काफी आवाज होती थी जिससे काफी disturbance होता था लेकिन जो हमारा laser printer है उसकी printing की एक खास बात होती है कि इस printer के अंदर जब हम printing करते हैं तो उसके अंदर कोई भी आवाज नहीं होती है इसलिए इन्हें शान्त printer के नाम से भी जाना जाता है यह भी question यहाँ पर बनता है और अक्सर आता है कि शान्त printer कौन से printer को कहा जाता है कम नोट कल दीजिये से लेजर प्रिंटर को शांत प्रिंटर के नाम से भी जाना जाता है या फिर इस तरह से भी कोशन बन सकता है कि लेजर प्रिंटर को अन्य किस नाम से जाना जाता है तो हम लेजर प्रिंटर को शांत प्रिंटर के नाम से भी जानते हैं तो ये हमारे printer के बारे में printer मैंने आपको बताई दिया कि output उपकरण होता है और इस तरह से printer के माद्वम से हम hard copy प्राप्त कर सकते हैं next class के next class में हमारी next class में हम आगे अन्य input output उपकरणों के बारे में बात करेंगे जैसे कि microphone है speaker है, modem है scanner है, plotters है इन सभी के बारे में बात करेंगे इसके अलावा आगे हम storage devices के बारे में next class में हम बात करेंगे अभी जो हमारा मैंने आपको बताया था कि हम hardware के अंदर ही अभी हम पढ़ रहे हैं और hardware के अंदर ही हमारी next class में भी हम ठीक है धन्यवाद